एक दशक पहले क्षेत्र में बढ़ती आपराधिक गतिविधियों को देखते हुए पुलिस प्रशासन ने लालकुआँ विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले चोरगलिया स्थित हंसपुर वन खत्ते में वन विभाग की पुरानी वन चौकी में एक अस्थायी पुलिस चौकी आनन फानन में बना दी थी, जो पिछले लगभग एक दशक से चलती आ रही है। किंतु इस चौकी के कर्मियों के पास इन अपराधियों से मोर्चा लेने के लिए ऐसी कोई ऐसी सुविधा नहीं है जो किसी अप्रिय घटना से निपटा जा सके। कई सालों से वन विभाग के खंडहर कमरों में चलती आ रही पुलिस चौकी को भूमि मिलने के बाद भी पुलिस प्रशासन द्वारा कोई ठोस कोशिश नहीं जा रही है, जिसके पुलिसकर्मियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा रहा है। आपको बता दें कि सन 2010 के समय लालकुआँ और के आसपास वन क्षेत्रों बढ़ती माओवादी आपराधिक गतिविधियों पर पुलिस प्रशासन ने एक स्थायी पुलिस चौकी चोरगलिया के हंसपुर वन खत्ते में वन विभाग के पुराने खंडहर कमरों में बनाई, जो आज भी चल रही है। वन विभाग के रहमोकरम पर चल रही इस चौकी में न ही पुलिसकर्मियों के पास ऐसे उपकरण है जो अधिकारियों को आवश्यकता पड़ने पर सूचना दे सके और न ही ऐसी किसी अप्रिय घटना से निपट सके। खस्ताहाल पड़ी इस चौकी में लाइट पानी वाहन की कमी के चलते पुलिसकर्मियों को काफी परेशानी हो रही है। बरसात के मौसम में इसमें इस चौकी में तैनात पुलिसकर्मियों का संपर्क अधिकारियों के साथ साथ परिवार से भी नहीं हो पाता है तथा कुछ छह पुलिसकर्मियों के भरोसे चल रही है। यह चौकी वही आसपास भारी जंगल होने के चलते पुलिसकर्मियों को जंगली जानवरों से भी खतरा बना रहता है। इधर शासन द्वारा पुलिस को चौकी निर्माण के भूमि उपलब्ध करा दी है, लेकिन प्रशासन की सुस्ती के चलते भूमि पर एक ईंट तक तो दूर उचित एवं आवश्यक बजट भी नहीं मिल सका है। इधर डीआईजी जगत राम जोशी ने कहा कि इस संबंध में अपने विभागीय अधिकारियों से बात करूँगा, जल्द ही इस चौकी को आरंभ कर दिया जाएगा। इधर वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक एस के मीना ने बताया कि शासन द्वारा चौकी के पैसा आ गया है तथा जो भी कागजी कार्रवाई रह गई है उसे पूरा निर्माण कार्य शुरू कर दिया जाएगा। लालकुआँ से उमेश सिंह राणा की रिपोर्ट।
थोड़ा सा मुझे मालूम करना पड़ेगा कि क्या प्रकरण अभी तक कहाँ तक पहुँचा है, क्योंकि ये तो बहुत पहले से हंसपुर खत्ता रहा है वहाँ पर, तो लेकिन इसके बारे में मालूम करूँगा।
हंसपुर खत्ता हमारी स्वीकृत चौकी है और उसके लिए पैसा हमें प्राप्त हो चुका है शासन से। उसकी भूमि हस्तांतरण की प्रक्रिया बिल्कुल अंतिम स्टेज में है। शीघ्र ही उसकी अनुमति वन विभाग से आ जाएगी, वहाँ पे काम चालू हो जाएगा। अभी भी वहाँ पे हमारी चौकी चल रही है जो वन विभाग की बिल्डिंग में चल रही है। बिंदु खत्ता के लिए जो हमारा प्रस्ताव है वो शासन में लंबित है और शीघ्र ही वहाँ से भी अनुमति जैसे ही हमें प्राप्त हो जाती है तो वहाँ पे भी जो रिपोर्टिंग पुलिस चौकी का निर्माण कर दिया जाएगा। अभी वहाँ हमारी देखरेख चौकी काम कर रही है।